Hello everyone, welcome to our class of Financial Accounting. Topic is buyback of share. Today we are going to solve sum number 10, that means lecture number 9. और आज हम जो सम कर रहे हैं ये buyback of share का वर्किंग नोट के साथ कर रहे हैं। वर्किंग नोट में यानी आपको जब offer price दिया रहता है और नंबर ऑफ शेयर नहीं दिया रहता है तब आपको वर्किंग नोट ड्रॉ करनी पड़ती है। इसके ऊपर हमने क्वेश्चन नंबर 8 9 किया था, आई बटन में चेक करें, Introduction है, प्रीवियस टॉपिक भी चेक करें, हमारे कंपनीज फाइनल अकाउंट है, इन्वेस्टमेंट है, और दूसरा सब्जेक्ट कॉस्ट शीट है। कॉस्ट शीट बनाया हमने, रिकंसिलेशन बनाया, मटेरियल कॉस्ट बनाया। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है बच्चों, वो भी चेक करें, सारे वीडियो मिलेंगे आपको फिफ्थ सेम के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 10 क्या है हमारे लिए, वो चेक कर लेते हैं आज बच्चों। So in question number 10, the balance sheet of M Limited is given. Liability में हमारे लिए इक्विटी है, प्रेफरेंस है, दो रिजर्व हैं, एक लोन है, debenture, trade payable, net block, fix asset है, इन्वेस्टमेंट है, बैंक है, अच्छी बात है। The company decide to buy back maximum number of equity share as may be permitted at a price of 30 share being the current market price. तो यहाँ पे देखो प्राइस तो दिया हुआ है, maximum number of equity share buyback करने का नंबर वो नहीं दिया हुआ है। शेयर प्राइस आ गया 30 रुपया, मगर नंबर कितना है, कितना शेयर वापस लेना है, बायबैक करना है, ना ही नंबर में दिया है ना ही परसेंटेज में दिया है। वैसे आपके पास तो 30,000 का इक्विटी शेयर है, है ना, 3 लाख डिवाइड बाय 10, तो ये 30,000 का जो शेयर है इसमें से कितना बायबैक करना पता नहीं। अगर दिया होता तो हम डायरेक्ट जर्नल एंट्री से स्टार्ट करते, मगर बायबैक का नंबर ही नहीं है हमारे पास, तो इसलिए ये वर्किंग नोट बनाना है। तब जाके आपको लास्ट में कितना शेयर बायबैक करना वो मिलेगा। फिर उसके बाद आपका जर्नल एंट्री वगैरह स्टार्ट करेंगे, बैलेंस शीट मांगा है वो भी बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको नंबर ऑफ शेयर ढूंढना है, जितना बायबैक करना है। वर्किंग नोट में 4 स्टेप हेडिंग है मेन, और उसमें सबसे पहले आती है बच्चों सोर्स। सोर्स यानी सिर्फ रिजर्व एंड सरप्लस। तो यहाँ पे दो रिजर्व एंड सरप्लस है, सिक्योरिटी प्रीमियम और जनरल रिजर्व, दोनों प्लस कर लें तो 350 आ गया। फिर हमारा जो सेकेंड है वो है 25% ऑफ ओन फंड। ओन फंड में इक्विटी है, प्रेफरेंस है और रिजर्व एंड सरप्लस है, तीनों प्लस करके लेना होता है। कभी preference शेयर दिया है इस सब में तो ले लेंगे, प्रीवियस सेम में आप देखेंगे तो वहां नहीं दिया तो नहीं लेना। तो मगर तीन चीज याद रखना, इक्विटी, प्रेफरेंस और reserve and surplus. Reserve and surplus तो हमने ऑलरेडी निकाला है, यही कॉपी कर लेते हैं और फिर इक्विटी और preference शेयर ले लेते हैं।
और एक चीज़ याद रखना बच्चों, इक्विटी का फुल्ली पेड अप लिखना है यहाँ पे। अभी यहाँ कोई इंफॉर्मेशन दिया नहीं है कि भाई ओरिजिनल फेस वैल्यू दस है तो हमने सिर्फ आठ को ही कॉल्ड अप किया है या रुपीज सेवन ही कॉल्ड अप हुआ है। इन दैट केस आपको यहाँ फिगर अलग आएगा। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना, आपको हमेशा फुल्ली पेड अप का फिगर लिखना है। तो फिलहाल यहाँ पे फुल्ली पेड अप है तो हमारा हेडेक नहीं है, तो हमने एज इट इज तीन लाख लिख दिया। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसको समझना। सो, अब ये तीनों को प्लस कर लेते हैं, A plus B plus C, seven lakh fifty आ गया। अब ये सेवन लाख फिफ्टी का हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालना है, तो it comes to one lakh eighty seven five hundred. फिर तीसरा पार्ट है हमारा मिनिमम ओन फंड। इसका दो ही स्टेप है, पहले ओन फंड लिखेंगे एज इट इज सेवन लाख फिफ्टी और इसमें से आपके सारे लोन का फिफ्टी परसेंट माइनस करना है। सारे लोन यानी यहाँ पे जो डिबेंचर दिया है, कभी टर्म लोन कभी बैंक लोन, वो भी आता है डिबेंचर के साथ, तो ध्यान देना एक है, दो है, तीन है, जो भी है सबको प्लस करना। फिलहाल यहाँ पे एक ही डिबेंचर, तो उसका भी फिफ्टी परसेंट लेना, रूल है इसका, याद रखें। तो आठ लाख का फिफ्टी परसेंट कितना है, चार लाख। अब दोनों को क्या करना है बच्चों, माइनस करेंगे तो आपका मिनिमम ओन फंड आया साढ़े तीन लाख का। अब हमारा फोर्थ पार्ट है twenty five percent of paid up equity. तो आपका पेड अप इक्विटी तीन लाख है, यहाँ फुल्ली पेड अप है इसलिए डायरेक्ट तीन लाख, तीन लाख का ट्वेंटी फाइव परसेंट सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ये पेड अप इक्विटी को नंबर ऑफ शेयर में कन्वर्ट करना है, तो सिंपली क्या करना है, इसका ओरिजिनल फेस वैल्यू दस से डिवाइड कर दें तो आपका मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर है साढ़े सात हजार। अब क्या करना है, अब आपका क्वेश्चन में से offer price लिखना है। यहाँ पे offer price लिखा तीस रुपया, अब साढ़े सात हजार को तीस से मल्टीप्लाई करना है, ए इंटू बी, तो यह आ गया टू लाख ट्वेंटी फाइव। तो हमें चारों फिगर मिल गए। अब आपका मेन पार्ट शुरू होता है कि भाई least of one two four maximum possible amount of buy back. तो ये चार में से सबसे छोटा कौन है, ये है one lakh eighty seven five hundred. तो इसको दोबारा यहां लिख लें। अब इसको offer price से डिवाइड करेंगे तो आपका नंबर ऑफ शेयर मिल जाएगा। तो सिंपली अब डिवाइड करना है आपको, देखो five divide by offer price लिखा है, फाइव यानी ये one lakh eighty seven five hundred, इसको offer price तीस से डिवाइड करेंगे तो बच्चों आपका नंबर ऑफ शेयर आ गया छह हजार दो सौ पचास।
तो ये हमारा मेन पार्ट था, जो maximum number of equity share buyback करना था वो आ गया है। तो आप सिंपली जर्नल एंट्री स्टार्ट कर सकते हैं। मगर जर्नल एंट्री में आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि ये जो शेयर बाय बैक कर रहे हो ये पार पे है या प्रीमियम पे। तो ये चीज़ यहाँ से चेक करेंगे हम लोग कि हम तो बाय बैक कर रहे हैं 6250, मगर इसका फेस वैल्यू तो 10 था। जब आपने इनिशियली इशू किया था 10 में इशू किया था, अब आप पब्लिक से रिटर्न ले रहे हो, बाय बैक कर रहे हो तो 30 में ले रहे हो, यानी 20 रुपया एक्स्ट्रा दे रहे हो। तो वो चीज़ आपको समझनी, 10 इनिशियल वैल्यू है और 30 बाय बैक है, यानी 20 रुपया ज़्यादा है और वो 20 रुपया आपका बन गया प्रीमियम। तो ये वर्किंग नोट जब भी ड्रॉ करेंगे ना तो एंड में आप चेक कर लें कि आपको पार पे है प्रीमियम पे। तो बेसिकली वर्किंग नोट में प्रीमियम ही आता है, उसको ध्यान देना, यानी 10 रुपया ओरिजिनल वैल्यू है और 20 रुपया आपका प्रीमियम है। अब इसके बाद जर्नल एंट्री स्टार्ट कर लेते हैं और फिर बाद में बैलेंस शीट बनाते हैं। जर्नल एंट्री में भी स्टेप है, याद रखना, 3 स्टेप है। अकाउंट पेबल, कितना अमाउंट आपको होल्डर को देना है वो हमने निकाला है 6250 और विद प्रीमियम है। दूसरा आपका पैसा जमा करना, सोर्स कहाँ कहाँ से पैसा आप जमा करोगे। तो यहाँ पे बेसिकली, अ, न्यू इशू नहीं है और आपका कोई एसेट सोल्ड भी नहीं है, तो आपको कहाँ से पैसा जमा करना, रिजर्व से। फिर प्रीमियम का भी पैसा ज-, जमा करना है, वो भी रिजर्व से, और लास्ट में होल्डर को पेमेंट करना है। तो जर्नल एंट्री का सिंपल रूल है, 3 ही स्टेप है, अमाउंट पेबल, सोर्स और पेड। ये 3 चीज हमेशा याद रखें बच्चों। तो अब चलते हैं, इसका जर्नल एंट्री ड्रॉ कर लेते हैं बच्चों। तो journal entry of M limited, journal entry बनाएंगे, नोट 2 बनाएंगे और इसके बाद बैलेंस शीट बनाएंगे, क्योंकि बैलेंस शीट नोट 2 के बिना नहीं बनती है। तो पहले जर्नल एंट्री, जर्नल एंट्री में पहला amount payable, capital premium to holder, number of share हमने निकाला था 6250 इंटू 10, 622500, और वापस से 6250 इंटू 20, प्रीमियम बताया था मैंने आपको। तो 6250 इंटू 20 करेंगे, 125, टोटल कम्स टू 187,500। और सोर्स में तो मैंने आपको बताया था रिजर्व एंड सरप्लस से उठाना है, तो जनरल रिजर्व से उठा लेते हैं 62,500, सीआरआर में जमा कर लेते हैं। इक्विटी का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, तो इक्विटी का पैसा जमा हो गया है। अब प्रीमियम का पैसा जमा करते हैं, ये भी आपका reserve and surplus, security premium हाथ लगा है, प्रीमियम है तो, तो सिक्योरिटी प्रीमियम से प्रीमियम की सेटिंग करेंगे, तो दोनों का पैसा जमा हो गया है, तो आप दोनों को पेमेंट कर दो simply, equity holder to bank.
तो ये जनरल एंट्री मुकम्मल हुई। अब नोट टू बना लेते हैं। नोट टू में नॉर्मली इसमें तीन ही बनाते हैं हम लोग, equity share, reserve and surplus और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। तो पहला शेयर के बारे में बात करेंगे बच्चों। अभी बताया था मैंने आपको इनिशियल शेयर हमारे पास तीस हजार, मगर बच्चों इस तीस हजार में से आपने six two five zero buy back कर लिया है, तो अब आपके पास तीस हजार शेयर नहीं है, उसको छह हजार दो सौ पचास से माइनस करके बताना है, ये ध्यान देना आपको। तो share capital, equity share capital देखो यहाँ तेईस हजार सात सौ पचास, ये कैसा आया, तीस हजार में से six two five zero minus करके आया। तो ये नोट टू अकाउंट में सबसे इंपॉर्टेंट ये है। और इनिशियल फेस वैल्यू दस है, उसी से मल्टीप्लाई कर लें। और ये फुल्ली पेड है, ये वर्डिंग याद रखिए, issue subscribe and fully paid है लिखने का। तो तेईस हजार सात सौ पचास को दस से मल्टीप्लाई किए two lakh thirty seven five hundred. फिर शेयर कैपिटल में दूसरा पार्ट आपका preference शेयर है, इसके बारे में तो कोई इन्फॉर्मेशन था ही नहीं, तो ये एज इट इज कॉपी कर लेंगे। एक लाख नंबर ऑफ शेयर कैसा है, एक लाख को सौ से डिवाइड किया तो एक हजार आया, एक हजार इंटू सौ एक लाख, दोनों प्लस करें तो आपका शेयर कैपिटल है three thirty seven five hundred. Balance sheet में ये फिगर लिखना है हम लोग को। क्या बोलते हैं बच्चों। फिर अगला है हमारा रिजर्व एंड सरप्लस। तो रिजर्व एंड सरप्लस में आपका सबसे पहला जो नया रिजर्व क्रिएट हुआ सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड का capital redemption reserve, वो फिर बैलेंस शीट में रिजर्व थे, सिक्योरिटी प्रीमियम था, जनरल रिजर्व वो लिखते हैं। सिक्योरिटी प्रीमियम डेढ़ लाख था, डेढ़ लाख में से आपने one lakh twenty five buy back के टाइम पे दे दिया, यानी माइनस करना पड़ेगा। लाइबिलिटी का रूल है याद रखें, डेबिट वाला माइनस होता है, यानी आओ आपने पेमेंट किया तो अब आपके पास कितना बचा सिक्योरिटी प्रीमियम में पच्चीस हजार। उसी तरह से जनरल रिजर्व क्वेश्चन में दो लाख है और उसका हमने यूटिलाइज किया sixty two five hundred buy back के लिए, तो यानी ये भी क्या करना पड़ेगा माइनस, तो आपका बैलेंस रिजर्व बनता है one thirty seven five hundred. अब ये तीनों को प्लस कर लेंगे तो आपको टोटल रिजर्व एंड सरप्लस आ गया टू लाख ट्वेंटी फाइव। और फिर तीसरा भी बना लेते हैं cash and cash equivalent, bank का फिगर है सेवन लाख फिफ्टी। और फिर जनरल एंट्री में फिर से आते जनरल एंट्री पे आना है, बैलेंस शीट से होने के बाद जनरल एंट्री है ना, सिक्योरिटी प्रीमियम भी जनरल एंट्री से लिए, जनरल रिजर्व का बायबैक भी जनरल एंट्री से लिए, उसी तरह से कैश एंड कैश इक्विवेलेंट यानी बैंक देखने का जनरल एंट्री में है, है इसीलिए बना रहे हैं, अगर होता नहीं तो हम बनाते नहीं। और ये हर समय तो रहता है, ये लास्ट एंट्री परमानेंट है हमारी, होल्डर टू बैंक, तो बैंक क्रेडिट है, पैसा जा रहा है, तो आपको one eighty seven five hundred यहाँ माइनस करके बताना है, तो टोटल कम्स टू five sixty two five hundred. अब इसी के बेस पे हम बना लेते हैं हमारा बैलेंस शीट। चलते हैं बैलेंस शीट की तरफ बच्चों।
तो बैलेंस शीट आफ्टर बायबैक है, ये वर्डिंग लिखने का। तो पहले आता है हमारा लाइबिलिटी यानी इक्विटीज एंड लाइबिलिटीज, तो पहला हेडिंग वो लिखेंगे जिसमें हमेशा आता है आपका शेयर कैपिटल वाली एंट्री, यानी शेयर होल्डर फंड हेडिंग है वो याद रखें, उसके बाद शेयर कैपिटल लिखें। और शेयर कैपिटल हमने वर्किंग नोट से लाया है, नंबर डालते जाएं, आपने जो नंबर यूज किया है वो लिखे ध्यान से। फिर बी होता है हमारा रिजर्व एंड सरप्लस, ये भी नोट टू से आ रहा है टू ट्वेंटी फाइव, इसको ध्यान देना। फिर क्या है बच्चों, हमारा नॉन करंट लाइबिलिटी में डिबेंचर इकलौता है, कोई इसमें चेंजेस नहीं थे, eight lakh as it is लिखेंगे। फिर तीसरा पार्ट क्या लाइबिलिटी में, करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी में एक ही है ट्रेड पेएबल, वो भी डायरेक्ट लिख लेते हैं हम लोग। अब सिंपली ये चारों को प्लस करेंगे तो आपका टैली फिगर आया fourteen sixty two five hundred. Liability मुकम्मल हुई। अब एसेट्स में चलते हैं, एसेट्स में तो दो ही पार्ट है बच्चों, नॉन करंट एसेट्स यानी फिक्स एसेट एट लाख और फिर इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी आएगा एक लाख का। और फिर दूसरा आता है हमारा करंट एसेट्स, करंट एसेट्स में एक ही है बैंक, और हमने बैंक यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, इसका हमने नोट टू बनाया five six two two five hundred, ये लिख लेते हैं, या नहीं बनाते अलग से वर्किंग नोट बनाना है वो भी बना ले, मगर ये नोट टू में बनाया तो बेटर रहता। तो ये हो गया अभी बच्चों। तो सिंपली अब एसेट्स को प्लस कर लेते हैं, एसेट्स को प्लस करेंगे तो आपका फिगर आता है fourteen sixty two five hundred, यानी आपका सम क्या हो गया बच्चों, टैली। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू भी हुआ हमारा वर्किंग नोट के साथ बायबैक। ध्यान दें, अगर नंबर ऑफ शेयर नहीं दिया है तो आपको वर्किंग नोट बनाना है, उसको ध्यान देना आपको, ठीक है। होप सो क्वेश्चन नंबर टेन समझ में आ रहेगा बच्चों। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video, God bless you.